Welcome dear students of 6th class. Welcome in today's video lesson. आज दे video lesson दे विच असी करन जा रहे हैं बिटा Reading Comprehension हाँजी Reading Comprehension केड़े lesson ना रेलेटड़ है? केड़े lesson चे मिलूगाता आनू? Lesson No. 12, last lesson जेड़ा तो आड़ा Rosie's Meeting with Nessie पे activity 9 दे अंडर दिता होया बिटा है सो आज आपां पढ़ दे आनू और समझ दे देख दे आ की करना Reading Comprehensions की हुंदागा सान पैसे दितना होंदा जेड़ा से रीड करके वोदे questions दे answers देने हुंदेने So open your book on the page No. 119 Let's start Activity No. 9 Read the following passage and answer the questions that follow पैरे नू तिहां नाड पढ़ो अते फिर इस द्वा नाड रेलेटर पुछेगे प्रशना दे उत्तर लिखो Okay लोजी होना आपां पढ़ देयां paragraph Let's read The Himalayas are the highest mountain on earth हमालया परबत वारे सुनेयां तुसी SST दे वेच तुसी पढ़ दे वियो हुटा So हमालया परबत ने जड़े उस संसार दे जान तरती ते सब तो उचे पहाड ने mountains की उंदेने पहाड केडे ने होन उचे पहाड सा रहा नो हमालया परबत The mountains are covered with snow जड़े पहाड ने ओ हमेशा कादे ना लद्दे रहन देने snow देनार Cover means टके रहन देने हना The highest peak सारया नो उच्छी चोटी Mount Everest is 8,848 meters above sea level इदा की मतलब सारया नो जड़ी उच्छी चोटी या Mount Everest होदा नाम हा ओदी जड़ी हाइट हा उच्छाई या 8,888 meters above sea level दा मतलब सुमुंदर दे तालतों ना पीजन दिया ठीक Next है Tenzing, Norgay and Amant, Halary were the first two people to set foot on Mount Everest ए दो बंदे जिनना दा नाम लिटता गया गा Tenzing, Norgay and Edmund, Halary पहले दो परसन सी लोक सी जिनना ने Mount Everest दे पैर रख्या लोजी होण तो उन्नों क्रियोस्टी हो रही होगी तो कहजी होणगी है ना, सो तुसी उन्ना दी तस्वीर देखो ए तस्वीर तो तो आननों क्लियर हो जुगा है ना, तुसी स्वार्च भी करसा देऊ ए ने Sir Edmund Hallary ए ने Tenzing, Norgay जिनने नाल पूरा नामा शेरपा, Tenzing नौर गई तो एनना ने किन्ने फोट चड़े वो किन्नी उचाहिते चड़े सी ट्वेंटी नाइन नत्ती हजार पैंती फोट उच्चा चाड़के गए विटा कदू एनना ने चोटी सर कीती सी मांट एवरस दी ट्वेंटी नाइन मे 1953 दे विच ठीक है यह पहले सी सार नो पहला एनना ने पहल रख्या फेर नौर गे ने ठीक यह पता लागी तस्वीर देख ली दुसी ओके वेरी गुट चलो जी होना आपा बापस अपने चल दे हां पैसिस दे हां जी नेक्स्ट किया सेंस देन मैनी पीपल हैव सुकसेस्फुली स्केल दा फीक उस तो बाद उस टाइम तो जदो इनना ने पैर रखता बहुत सारे लोका ने सफलता पूरुवे के इस चोटी ते नू सार कीता जहां पकांगे चोटी ते चड़ाई अब्तार सिंग चीमा वाज फॉस्ट इंडियन तू रीच दा एबरेस्ट अब्तार सिंग चीमा सी जड़े ओ पार्त दे पहले व्याक्ती सी जड़े माउंट एबरेस्ट ते चड़े ठीक है पार्त दे नॉट वर्ल्ड ठीक है उन अवतार सिंग चीमा वारे विदा आनू उनना दी तस्वीर विदा खौनी वन दिया है ना सो ए अवतार सिंग चीमा जी तस्वीर आते नाली तुसी डाक टिक्ट देख सकते हूं जेडी एना दे एस कार नामी नू समर्पत कीती गया पार्थ सिरकार दवारा डाक टिक्ट जारी करके ननू सनमान देता गया उनना आगली गाल एक मिनट बेटा पैनला लिया आगली गाल एतार सिंग चीमा जी कदों चाड़ी ये पहाडी जडी चोटी सी उननाने कदों सार किती उनने एनने कीती सी बेटा 20 मैं, उनने 29 में एननु कीती सी, एनने 20 में एननु कीती, 1960, 19, 9 होना थी, 1965 देविच, रेक मेंट में थानू कलियर ली एनू एक रेजर, आसी रेज कर देए, तोसी नारदी नाड़े भी सिख सकते हूं, तो आसी एनू कि ददा यूज कर देए, 1965 देविचे थे आल लिख्या भी होयागा, देविचे चोटी सी जड़ी सर किती, ए इंडियन आर्मी देविच सी गे, ठीक, संसार दे किन में बंदे सी है, सोल में बंदे सी, जिनना ने चोटी सर किती, पर इंडिया दे, इंडिया दे की सी, फर्स्ट परसन सी गे, जिनना ने ये चोटी सर कीती, हमाले आपरबट नू सर कीता, सो ये अपतार सिंग चीमा जी वारे तो नू पता लागया, होना पापा पैसेस दे बापस चल ने, हाँ जी, होन पैसेस दे खो अगए कि ये अपतार सिंग चीमा दीकल होगी, कि मैनी क्लाइबर्स हैव आलसो डाइड वाइल अटेंप्टिंग तू रीच दा पीक, मैनी क्लाइबर्स, क्लाइबर्स मीन्स पहाडा दे, चाड़न वाले जिदने चाड़ रहने परबितार हो ही, रस्ते वेची एस चोटी नू सरकान दे चक्र वेची उनना दी मौत हो गई, संग्लाइबर्स हैव रपोर्टेड देट दे हैव सीन लार्ज हीूमन लाइक फूट्प्रेंट्स इन दा स्नौ, कैंदे कोज जड़े परहाडां ते चड़न वाले परबितार हो ही सी, उनना ने एवी रपोर्ट किती कि उनना ने उत्थे लार्ज हीूमन लाइक बंदे दी तरा दिखदा बहुत बड़ा एक केलो जानबर, ओधे फूट्प्रेंट्स ओधे पैरांदे निशान देखे ने कित्थे बारपदे उत्थे, क्योंकि आप दस्या जड़े माउंटेंस ने होना थे हमेशा वो बारपनटा के रहें देने, देर एज आ मित्थ, ओधे कल्पित कथा, ओधे कल्पित कथा, मन्नी जान दिया, कहानी चल्ली आ रहिया सदियां तो, देट आ स्नोमेन काल्ड, जेटी लेवस देर, के ओधे एक जेटी नाम दा स्नोमेन जड़ाव रहन दा, ओधे उन्ना ने फोटप्रेंट्स देखे, ओधे ओधी गल कीती है, होन तुसी ओस दी पिक्चर भी देखना चाहूंगे है न, भी जेटी किद्धा दा देखा दालाओजी, ओभी आप पाता अनुद दखा ने है, सो ए तस्वीर वेटा जो तुसी देख रहे हों स्क्रीन तेस्ट हैं, ए तुसी जड़ गूगल ते सार्च करोंगे जेटी लेखके, ततो अनुए तस्वीरा उत्थे अवेलिवल हून गिया, ए रियालिटी है जा नहीं, I don't know, बट हाँ, ए मित्था है, मन्ने आ जा रहे है कि उत्थे इस तरहां दा एक स्नोमेन रहनदा आगा, सो ए असी सारी जड़ा, पैसे दिता है असी कहाणी नुमा, उसी पढ़ लेया, समझ लेया, ते होन असी ये दिया, देख दिया, क्विश्चन अनसे ज़िटा, सो फिर्स्ट क्विश्चन है, विच आर दा हाइस्ट माउंठेन इन दा वर्ल, हाइस्ट माउंठेन, केडा, केडा अगा, कादे बारे पड़े पड़े आ सी हमालया परवित्स बारे पड़े आ, सो आंसरा दा हमालयाज, सो दा हमालयाज होते थानू पहरे दी पहली ही लिख्या मिलूगा, बाच में तो आनू अंडरलाइन करके भी दुखाननी है, सेकेंड हा, वट इस दा हाइस्ट हाइट, वट इस दा हाइट ओफ दा हाइस्ट पीक इन दा वर्ल, संसार दी सब तो उची चोटी दी उचाई किन्नी है, उची चोटी के डिया हमालया, हमालया दी उचाई किन्नी है, एट थाउजन्ट एट हंड़ट फॉर्टी एट मीटर्स, ये भी सानू सेकेंड लाइन ची लिख्या मिल जाना, तो एट्थे ऐसी नई आंसर लिख दांगे, तद भी इनफ हा, अगर सारा लिखना चाहो, तो सारा भी लिख सादी, हुन तुसी कोँगे सारा कितना लिखना, वो देखो जिद्धा हुन, आपा फर्स्ट दा हमालया लिख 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 लिया, और सारी, प्र मगर सी नई लिख दांगे, तो अथों चखांगे, ठीक है, the height of the highest peak of the world is लेखके फिर मगर सियन नहीं लिखदांगे तो एत्तों चक्कांगे ठीक है एत्ते तक सारा लेखके is फिर height लिखदांगे who were the first two people to set foot on Mount Everest अगला question पुछा जा रहे हो कौन सी दो लोग जिनना ने पहली बार उथे Mount Everest ते पहरता रहा असी सिद्धे नाम दित्ते ने टैंजिंग नौगे and Edmond Halary है ना इत्ते हू अले question देवेच्च जे असी नुँआ दे हू दी जगा ते नाम लेके बाकी सारा question अला चाके पिछे लिख देईदांगे ठीक है विटा समझे लागी third हो गया question and fourth one what was the name of the first Indian to scale abreast कॉंण सी first Indian अब्दार सिंग चीमा पड़े है ना पहांजी फिर असी लिखांगे अब्दार सिंग चीमा was the name of the first Indian to scale abreast चाहे कला अब्दार सिंग चीमा लेके तो चाहा फिर बास तो लेके question देवेच्ची पे आगा कुछ लाणता जाना नहीं हा ना सो नो इत्थे लेके full stop लगा दो एक पूरे sentence देवेच्ची तो अड़ा answer हो जूगा next ना what is the name given to the snowman that some people believe lives there कैंदे ओस snowman दा की नाम सी जेडे कोज लोग विशिवाश कर देने के ओथे रेंदा है किसी जेटी आ पहुने पढ़े या चाहे ता तुसी कला जेटी लिख दो चाहे ता फिर हुने जी में तन उपर दस्थे या ठीक उस सामना the name given to the snowman that some people believe lives there is जेटी बगरेंड दे ओके सो ही हो गया तो आड़े question answer first one हुन second चा किया give meanings of the falling words सानु कोश्या बद्धिते ने ते उन्ना दे meaning बुच्छे ने पर इत्थे सानु किते ने उन्ना ने mention किता के पजाबीच लिखने ने जा English लिखने ने इसले में तो उन्नों दोना ची provide करा रही है तो उसी दोनों याद कर लिए कर सकदे बटा तोसी मेथ दा मतला हुंदा कालपेत कथा जेडी असी मानकडांत कहाणी भी कहाँ से असी अबदे माननाल जोडी होईया साननु नी पता हो true और नहीं इंगलेश चे असी यहनु लिखना होँए दा meaning असी लिखाँगा story that may or may not be true ओ कहाणी जो सच्च हो सकदी और नहीं भी next one footprints footprints की इंदा पैरान दे निशान जा पाच्चिन भी कहाँए दिन्यासी उननु इंगलेश चे लिखना होँए दा meaning की लिखांगे a mark on ground by foot or shoe shoe च दो अस पैगिया वो बाई मस्टेक होगया next one है climbers climbers कौन होंदे ने परबत ते चड़न वाले पहाडां ते चड़न वाले परबता हो ही word सी यूज़ कर सा दे a person who climbs mountain अगर इंगलिश चे सीधा meaning लिखांगे वो बंदा जड़ा पहाडां ते चड़ता उन्हों सी की कहने climbers activity number 9 स्वाल एनू अपनी बुक ते करो ते प्यान नाल एनू करो read और करो learn अगर वीडियो अच्छे लगी मेरे efforts अच्छे लग रहे ने ता मेरे channel lessons of life नू subscribe करना नी पुलना like और share करना नी पुलना वीडियो अपने दोस्त आं दे नाल till then bye bye keep reading, keep practicing because practice make a man perfect bye bye